आज हम बनाएँगे ताज़े हरे matar से चीज़ matar balls. ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और अंदर से चीज़ से भरी होती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Tasty Veg Food पर। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चीज़ matar balls बनाने के लिए मैं यहाँ पर जार में एक कप matar ले रही हूँ। अब हम matar को दरदरा सा पीस लेंगे। देखिए, मैंने matar को पीस कर तैयार कर लिया है। हमने matar को यहाँ पर थोड़ा मोटा पीसा है। अब हम पैन में वन टेबलस्पून के करीब ऑयल लेंगे और इसमें आधा चम्मच jeera और आधा चम्मच बारीक कट किया हुआ adarak डालकर इन्हें कुछ सेकंड के लिए भुन लेंगे। jeera और adarak के भुन जाने के बाद इसमें एक बारीक कट किया हुआ pyaj और एक कट की हुई hari mirch डालेंगे। अब हमें इन्हें pyaj के अच्छे से सॉफ्ट होने तक भुनना है। देखिए, अब pyaj अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें पिसा हुआ matar डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही इसमें सूखे मसाले भी डाल देंगे। एक चम्मच dhaniya powder, आधा चम्मच lal mirch powder, आधा चम्मच haldi powder और आधा चम्मच namak डालेंगे। अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और matar को चार से पाँच मिनट के लिए भुन लेंगे। देखिए, matar को भुनते हुए हमें पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें एक चम्मच नींबू का रस डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही इसमें काफ़ी सारा बारीक कट किया हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिलिंग बनकर तैयार है। अब हम इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। हम इन्हें अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे ताकि इनमें कोई भी गुठली ना रहे। देखिए, मैंने आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और थोड़ा namak डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने कॉर्नफ्लोर और आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें आधा कप ब्रेड क्रम्ब डालेंगे। आप यहाँ पर चार ब्रेड को मिक्सर में पीस कर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम ब्रेड क्रम्ब को आलू में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने आलू और ब्रेड क्रम्ब को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर मोज़रेला चीज़ को छोटे-छोटे क्यूब्स में कट करके रखा है। अब हम थोड़ी सी फिलिंग लेंगे। अब फिलिंग को हल्का सा फैलाते हुए चीज़ क्यूब को इसमें रख कर अच्छे से कवर कर देंगे और छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे। देखिए, इस तरह से हमें बॉल्स बनाकर तैयार करनी है। इसी तरह से हम सारी फिलिंग से बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे।
देखिए, मैंने यहाँ पर काफ़ी सारी बॉल्स बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम हाथों पर ऑयल लगाएंगे और थोड़ा आलू और ब्रेड क्रम्ब वाला मिक्सचर लेंगे और इसे हाथों पर फैलाते हुए बड़ा कर लेंगे। अब हम एक बॉल को इसके सेंटर में रखेंगे और इसे घुमाते हुए अच्छे से सील कर लेंगे। अब इसे हाथों के ऊपर घुमाते हुए गोल शेप देंगे। देखिए, इसी तरह से हम सारी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक बेच के लिए बॉल्स बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। इन्हें फ्राई करने के लिए पहले हम ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे, उसके बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम पर कर देंगे। अब हम ऑयल में बॉल्स को छोड़ देंगे। आप यहाँ पर कढ़ाई में उतनी ही बॉल्स डालें जितनी आसानी से आ सकें। अब इन्हें कुछ देर फ्राई होने देंगे, उसके बाद हम इन्हें पलट देंगे। आप यहाँ पर इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाएं। अब हम इन्हें इस तरह से चलाते हुए इन पर अच्छा सा कलर आने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। देखिए, अब बॉल्स अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी तरह से सारी बॉल्स बनाकर फ्राई कर लेंगे। ये चीज़ matar balls ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनी हैं और अंदर से चीज़ से भरी हुई हैं। अब आप हरे matar की इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी।